दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, अगर आप PPF यानी public provident fund, post office RD और सुकन्या समृद्धि योजना में पैसे लगाते हैं तो आपके लिए राहत की खबर है। सरकार ने बड़ी राहत दी है। PPF और सुकन्या समृद्धि योजना के निवेशक वित्त वर्ष 2019-20 के लिए अब 30 जून 2020 तक अपनी बचत जमा कर सकते हैं। PPF, सुकन्या समृद्धि अकाउंट या RD खातों पर पुनरुद्धार शुल्क या दंड शुल्क माफ कर दिए गए हैं, जिसमें 31 मार्च 2020 तक अनिवार्य न्यूनतम जमा नहीं किया गया है। आपको बता दूं कि PPF सुकन्या समृद्धि योजना के निवेशकों को हर वित्त वर्ष में मैच्योरिटी तक कम से कम एक बार मिनिमम से मैक्सिमम के दायरे में आने वाली रकम जमा करनी होती है। RD यानी RecurringDeposit में भी निर्धारित समय पर चाहे मासिक हो, तिमाही हो, छमाही हो या फिर वार्षिक हो, तय रकम जरूर जमा करनी होती है। PPF सुकन्या समृद्धि अकाउंट आरडी में मैच्योरिटी से पहले एक बार भी पैसे जमा नहीं करने पर खाता बंद हो जाता है। PPF सुकन्या समृद्धि अकाउंट आरडी खाते को दोबारा चालू कराने के लिए जुर्माना और बकाया चुकाना पड़ता है। PPF में एक वित्त वर्ष में कम से कम पाँच सौ रुपये और अधिक से अधिक डेढ़ लाख रुपए जमा करने होते हैं। वहीं सुकन्या समृद्धि अकाउंट में एक वित्त वर्ष में कम से कम ढाई सौ रुपये और अधिक से अधिक डेढ़ लाख रुपए जमा करने होते हैं। 31 मार्च 2020 तक वित्त वर्ष 2019-20 के लिए PPF सुकन्या समृद्धि अकाउंट और आरडी में पैसे जमा कर दिए जाने चाहिए थे, लेकिन हो सकता है लॉकडाउन की वजह से कई लोगों ने 31 मार्च तक पैसे जमा नहीं कर पाए होंगे। अब वो 30 जून 2020 तक पैसे जमा कर सकते हैं। सरकार ने इसकी अनुमति दे दी है और आप देर से अगर जमा करेंगे तो उस पर कोई शुल्क नहीं लगेगा और कोई दंड भी नहीं लगेगा। सरकार के फैसले के बाद 30 जून तक पैसे जमा करने पर ना तो उनका खाता बंद होगा और ना ही किसी तरह का जुर्माना देना होगा। तो दोस्तों, PPF अकाउंट और सुकन्या समृद्धि अकाउंट और RD अकाउंट वाले इसका फायदा उठाएं। और मैं आपको बता दूं कि इस एपिसोड के डिस्क्रिप्शन में PPF अकाउंट और सुकन्या समृद्धि अकाउंट के संबंध में कई सारे वीडियोस डाले हुए हैं, तो आप उन वीडियो को देख करके उसका फायदा उठाइए। आपको बता दूं कि जो सुकन्या समृद्धि अकाउंट है वो बेटियों के लिए पैसा जमा करने का बढ़िया निवेश साधन है। तो आप की अगर दो बेटी है, उसकी उम्र दस साल या उससे कम है, तो आप पोस्ट ऑफिस में जाकर के या फिर सरकारी बैंक में जाकर के आप सुकन्या समृद्धि अकाउंट अपनी बेटी के नाम पर खोल सकते हैं और अच्छा खासा पैसा जमा कर सकते हैं ताकि बेटियों की जरूरत के समय आपको पैसों की कमी न हो। तो आज इतना ही, नमस्कार।